नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel job vacancy updates के अंदर। और आज आपके लिए बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट अपडेट लेकर आया हूं जो कि पोस्ट ऑफिस की तरफ से निकल के आ चुका है। बिल्कुल डायरेक्ट वैकेंसीज है, कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। सो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक रिक्रूटमेंट अपडेट आपके मोबाइल में मिलते रहेंगे और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वैकेंसीज़ की बात करूं तो और बहुत सारी वैकेंसीज हैं जो कि आउट हो चुकी हैं, जिनको आप हमारी वेबसाइट जो कि है मी अकेडमी डॉट एक्स वाई जेड और ग्लोरी डॉट कॉम वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं और चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपके लिए इसी तरह से नोटिफिकेशन पीडीएफ लेकर आता ही रहूँगा। सो आपने क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ रिक्रूटमेंट अपडेट की ओर। लेकिन आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की अगर तैयारी कर रहे हैं उसके लिए बेस्ट स्टडी मटीरियल इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप डाउनलोड करके अपनी तैयारी जो है वो पक्की कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ रिक्रूटमेंट अपडेट की ओर, वहीं पर जाके बाकी की इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले ये नोटिफिकेशन इंडिया पोस्ट की तरफ से आउट किया गया है और इसके अंदर ऑल कैंडिडेट एलिजिबल हैं जो ऑल इंडिया से कहीं से भी हैं और इसके लिए 18,000 से लेके 81,000 तक आपकी जो सैलरी है वो रहने वाली है। सो इसके लिए टेंथ, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट जो हैं वो एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई करेगा वो मैं आगे आपको बताऊंगा। सो आपने वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसके अंदर वैकेंसीज़ की, तो इसके अंदर पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट की वैकेंसीज जो हैं वो आउट की गई हैं। पोस्टमैन की वैकेंसी है जिसके लिए आपकी सैलरी 21,700 से लेकर 69,100 रहने वाली है और पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए जो रहने वाली है 25,500 से लेकर 81,100 आपकी सैलरी रहेगी। अब बात करते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ में 18,000 से लेके आपकी जो सैलरी है 56,900 रहने वाली है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसके लिए कौन-कौन कैंडिडेट एलिजिबल है, तो पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टमैन के लिए भी टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वाले, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए टेंथ, ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट जो हैं वो एलिजिबल रहेंगे और अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। अब अगर मैं बात करूं इसके अंदर Post Office Recruitment के लिए टेंथ, ट्वेल्थ जैसे मैंने आपको बताया वो एलिजिबल है और अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी की अगर मैं बात करूं हंड्रेड रुपीज़ रहने वाली है सभी कैंडिडेट्स के लिए और इसके लिए ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा, मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट। एटीन से लेकर ट्वेंटी सेवन ईयर तक के कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल हैं और अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन ओबीसी को थ्री ईयर का है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को टेन ईयर से लेकर फिफ्टीन ईयर तक का है। और इसके लिए अगर मैं बात करूं ड्राफ्ट नोटिफिकेशन जो है वो आउट किया गया है, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, यहाँ से आप डाउनलोड करके इसको ओपन जो है वो कर सकते हैं। सीधा आप यहाँ से ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, government of India, ministry of communication, department of post. तो इसके लिए नीचे अगर आप चौथे पेज पे जाएंगे, यहाँ से आपको सारी वैकेंसीज जो हैं वो देखने को मिल जाएंगी। सो आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आपको वैकेंसीज जो हैं वो मिल जाती हैं। एक सेकंड में आपको चेक करके बताता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हैं ये है सबसे पहले पोस्टमैन की है जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है, ये fifty nine thousand वैकेंसीज हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ इसके लिए नीचे अगर हम आते हैं तो इसके अंदर और भी वैकेंसीज हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था मेल गार्ड की फोर्टीन हंड्रेड वैकेंसीज जो हैं वो आउट की गई हैं, तो इसके अंदर की जाने वाली हैं। और नोटिफिकेशन अभी आउट नहीं हुआ है, लेकिन ये ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है जो आप देख पा रहे हैं। जैसे कि आपको काफ़ी टाइम पहले भी मैंने बताया था, नोटिफिकेशन आउट हो जाएगा जल्द ही। सो आने वाले टाइम में आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे इसके, जैसे ही आउट होगा मैं आप तक ज़रूर पहुंचाऊंगा। सो ये ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है। सो इसी तरह से आपके लिए नोटिफिकेशन लेकर आता रहूँगा, जो भी नोटिफिकेशन आएंगे। एलिजिबिलिटी मैंने आपको बता दी, अपनी तैयारी पूरी रखिएगा। डायरेक्ट इसके अंदर आपके रिक्रूटमेंट होने किसी तरह का कोई एग्ज़ाम नहीं है। सो फिर भी आपको कोई डाउट है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपके इसी तरह से नए नए नोटिफिकेशन लेकर आता ही रहूँगा। ये था आज का नोटिफिकेशन। अब मैं आपको मिलूंगा नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद जी। वीडियो के अंदर तब तक के लिए धन्यवाद जी।